जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बेहतर होंगे। दोस्तों, आज की जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं बहुत दिनों बाद आप सभी के सामने वीडियो के माध्यम से दिख रहा हूँ और बहुत सारी अपडेट ऐसी भी हैं जो कि छुटी भी होंगी और वो मैं आप सभी को नहीं बता पाया हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि आगे आप सभी को सारी जानकारी नहीं मिलने वाली है। बीच में कुछ व्यस्तता थी, व्यस्त चीज़ें थी, तो उसके कारण मैं आप सभी से के सामने नहीं आ पाया वीडियो के माध्यम से। लेकिन अब प्रयास करूँगा कि आप सभी के सामने लगातार रहूँ और हर एक अपडेट पे हमारी नज़र रहे और आप हर एक चीज़ को समझ पाएँ। दोस्तों, आज की जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है और जैसे जैसे आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे तो आप हर एक चीज़ को समझ जाने वाले हैं। दोस्तों, आपके दिमाग में तो एक चीज़ लगातार आता होगा कि आखिर जो पंचायत सहायक और सचिव का जो पेमेंट करने का जरिया है, जैसा कि बताया गया था कि पंचायत सहायक ही पेमेंट करेंगे अपने पंचायत सचिवालय पे लगे कंप्यूटर के आधार पे, ऐसा अपडेट कई बार मैं अपने वीडियो के माध्यम से दे चुका हूं आप सभी को, और जो भी आदेश है वो भी यही है कि पंचायत सहायक ही पेमेंट करेंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। हो सकता है कुछ जगहों पे हो, लेकिन बहुत सारे जगहों पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पंचायत सहायक पेमेंट करे। इसी से संबंधित एक अपडेट है, जिस अपडेट में आप देख पाएंगे कि कहीं ना कहीं ये चीज़ें अब बदल रही हैं और बिल्कुल ही अब पंचायत सहायक ही पेमेंट करने वाले हैं या फिर सचिव पेमेंट करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पे सीधा-सीधा सचिव को और पंचायत सहायक को डांट पड़ी है। मैं लेटर के माध्यम से आप सभी को दिखाने वाला हूँ और ऐसा नहीं है कि किसी एक ज़िले की मैं पर्टिकुलर बात कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अ, कई ज़िलों का एग्जाम्पल भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा और सीधा जो भी शासनादेश है उसको दिखाया गया है और ये भी बोला गया है कि जो ऊपर से आदेश आ रहे हैं उसकी अवहेलना की जा रही है, लगातार की जा रही है। तो अगर आगे चल के अगर फिर इसी पे फोकस किया गया है कि अगर पंचायत सचिवालय में लगे कंप्यूटर और पंचायत सहायक और सचिव के द्वारा किसी अन्य लोगों से पेमेंट कराए जाते हैं तो यहाँ पे कार्रवाई होनी तय है। और कहीं ना कहीं आपके मन में इससे संबंधित हमेशा सवाल भी रहते हैं कि आखिर ऐसा आदेश आ जाता है फिर भी ये लापरवाही कैसे हो रही है, जो अधिकार है पंचायत सहायकों को वो क्यों नहीं मिल रहे हैं। आखिर पंचायत सहायकों को जब बोला गया कि पंचायत सहायक ही पेमेंट करेंगे तो उनके द्वारा क्यों नहीं पेमेंट कराए जा रहे हैं, उनको बेहतर तरीके से ट्रेनिंग क्यों नहीं दी जा रही है। ऐसे तमाम सवाल आपके दिमाग में आते रहते हैं और आप लोग कमेंट्स के माध्यम से पूछते भी रहते हैं। तो ये अपडेट कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सपोर्ट देने वाला है कि आपको लगेगा कि नहीं आगे चल के ये सारी चीज़ें बदलने वाली हैं और जो भी आपके कार्य हैं वो आप ही को मिलने वाले हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि थोड़ा लेट हो सकता है, लेकिन जो भी आपके कार्य हैं वो आपको धीरे-धीरे मिलने लगेंगे। आप लोग कहीं से भी आ, इस चीज़ को मतलब गलत वे में नहीं लीजिए कि भाई ये जॉब ऐसी है, ये जॉब वैसी है। हाँ, हो सकता है परेशानियां हैं, लेकिन धीरे-धीरे सुधार भी होंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको अपडेट दिखाता हूँ, आप उस अपडेट को देखिए समझिए। दोनों ज़िलों की अपडेट है, दो ज़िलों की अपडेट मैं आपके सामने आ, सबसे पहले दिखाता हूँ, उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे।
कार्यालय जिला पंचायत राज अधिकारी आजमगढ़, समस्त सचिव ग्राम पंचायत, समस्त पंचायत साहब, जनपद आजमगढ़। दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले 20 मई का हवाला यहाँ पे दिया गया है। 20 मई का जो आदेश जारी हुआ है उसमें निदेशक पंचायती राज उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्र संख्या इतना दिनांक 4 अगस्त 4 अगस्त 2022 को जो लेटर आया है उसमें स्पष्ट तरीके से लिखा गया है कि पंचायत सहायक ही पंचायत सचिवालय से, पंचायत सचिवालय के लगे कंप्यूटर से पेमेंट करेंगे। ये 4 अगस्त का जो आदेश है उसको यहाँ पे कोट किया गया है। के द्वारा ग्राम पंचायत कार्यालय स्थापित किए जाने के फलस्वरूप ग्राम पंचायतों में भुगतान की प्रक्रिया ग्राम पंचायत कार्यालय चयनित पंचायत सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर सचिव ग्राम पंचायत के माध्यम से गेटवे पोर्टल से ही किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। प्रायः इस आशय की शिकायत प्राप्त हो रही है कि ग्राम पंचायत के विभिन्न योजनाओं ई ग्राम स्वराज एवं पीएफएमएस के माध्यम से धनराशि के भुगतान से संबंधित कार्य आप द्वारा स्वयं न करके अन्य व्यक्तियों से कराया जा रहा है। दोस्तों आप देख सकते हैं कतिपय इन्हीं कारणों से ग्राम स्वराज पीएफएमएस पोर्टल पर धनराशि भुगतान के दौरान वाउचर्स के गेटवे से बाहर होने की स्थिति बार बार प्रकाश में आ रही है तथा अन्य कई त्रुटियों के साथ साथ धनराशि के अपव्यय की स्थिति उत्पन्न होने की संभावना बनी रहती है, जिस पर निदेशालय स्तर से कड़ा रोष प्रकट करते हुए संबंधित उत्तरदायी कर्मचारी के विरुद्ध कठोरतम कार्रवाई किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। इस संबंध में अधोहस्ताक्षरित द्वारा कई बार समीक्षा बैठक एवं विभिन्न पत्रों के माध्यम से आपको निर्देशित किया जा चुका है कि ग्राम पंचायत का समस्त कार्य पंचायत भवन, ग्राम सचिवालय से आप द्वारा ही किया जाए, परंतु इसके उपरांत भी आप द्वारा भुगतान संबंधित कार्य स्वयं न करके अन्य व्यक्तियों से कराया जा रहा है, जो यह स्पष्ट करता है कि आप द्वारा शासन के निर्देशों का सम्यक अनुपालन नहीं किया जा रहा है और मनमाने ढंग से अनाधिकृत व्यक्तियों के माध्यम से ई ग्राम स्वराज पीएफएमएस पोर्टल पर भुगतान की कार्रवाई संपादित कराई जा रही है। इस स्थिति नितांत आपत्तिजनक तो कतिपय स्वीकार्य नहीं है। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि ग्राम स्वराज पोर्टल एवं अन्य योजनाओं के भुगतान संबंधित समस्त कार्य तथा ग्राम सचिवालय से दी जाने वाली समस्त सेवाएँ ग्राम पंचायत सचिवालय, पंचायत भवन में स्थापित कंप्यूटर से स्वयं ही संपादित करना सुनिश्चित करें। फिर से दोस्तों आदेशित किया गया इस लेटर के माध्यम से यदि किसी अन्य व्यक्ति द्वारा ग्राम सचिवालय में भुगतान कार्रवाई की जाती है तो तत्काल इसकी सूचना अधोहस्ताक्षरित के मोबाइल नंबर पर जिला परियोजना प्रबंधन के मोबाइल नंबर इस पर दी जाए। यदि भविष्य में भुगतान संबंधित कार्य अन्य व्यक्तियों के माध्यम से किए जाने की स्थिति प्रकाश में आती है तो इसमें आपकी संलिप्तता मानते हुए, दोस्तों आप देख सकते हैं संलिप्तता मानी जा रही है सीधा, संबंधित के साथ साथ आपके विरुद्ध भी कठोरतम कार्रवाई की जाएगी, जिला पंचायत राज अधिकारी द्वारा बोला गया। दोस्तों ये हो गई आजमगढ़ की अपडेट।
अब अगले ज़िले की अपडेट मैं आपको दिखा दूं। अगले ज़िले की अपडेट है ये सुल्तानपुर की अपडेट आप देख सकते हैं, 24 जून 2023, समस्त सचिव ग्राम पंचायत समस्त पंचायत सहायक सुल्तानपुर। सेम चीज़ है और यहाँ पे भी नंबर दिए गए हैं और बोला गया है कि अगर यहाँ पे भी इस तरीके की कार्रवाई होती है तो फिर इस नंबर पे सूचित किया जाए, और अगर ऐसा होता है तो जो सचिव है और जो पंचायत सहायक है इन दोनों की संलिप्तता पाई जाएगी कि ये लोग खुद ही किसी को बुला के कार्य करा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें तो पंचायत सहायक आ, ऐसा नहीं है कि संलिप्त हैं, लेकिन सचिव तो बिल्कुल ही संलिप्त हैं कि किसी दूसरे को बुला के अपना डोंगर यूज़ करने को दे रहे हैं। और कई जगहों पे ऐसा देखने को मिल रहा है कि पंचायत सहायक को तो बिल्कुल ही इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है इन सारी चीज़ों में, खुद ही सारी चीज़ें की, की जा रही हैं और कई जगहों पे सिस्टम ही उठा के लेके चला जा रहा है कहीं दूसरी जगह, उसके बाद वहाँ से पेमेंट कराया जा रहा है। ऐसी तमाम चीज़ें हैं। आपके यहाँ क्या स्थिति है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उन सारी चीज़ों को भी प्रकाश में ला सकूँ। तो दोस्तों देखा आपने, दो ज़िलों की अपडेट मैंने इस वीडियो के माध्यम से दी और मुझे पूरा भरोसा है कि सभी ज़िलों में ऐसी अपडेट धीरे-धीरे आ जाने वाली हैं। हो सकता है कई ज़िलों में आ भी गई हो और मेरे पास लेटर न पहुंचा हो, जो कि मैं आप सभी को नहीं दिखा पा रहा हूं। तो इस चीज़ से आपको निश्चिंत रहना है। आप किसी भी ज़िले के हैं तो धीरे-धीरे आपके यहाँ व्यवस्थाएँ सुधरने वाली हैं और जो भी आपके कार्य हैं वो धीरे-धीरे आप ही से कराए जाएंगे। तब जाके कहीं ना कहीं जो भी जो भी सिस्टम में कमियां हैं वो धीरे-धीरे करके ख़त्म होंगी और आपके अधिकार भी मिलने लगेंगे। तो इससे आपको उबना नहीं है, आपको अपना कार्य करते रहना है। इसके अलावा कई सारी समस्याएं हो सकती हैं, तो हो सकता है आगे चल के जब भी शासन स्तर तक ये सारी चीज़ें पहुँचे तो उस पर भी कुछ अलग निर्णय निकल के आए, उस पर भी आदेश जारी हो। हाँ, ये भी हो सकता है कि जो ये अपडेट है इसके बाद भी सुधार न हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कभी सुधार नहीं होगा। आप लोग प्रयास करते रहिए और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। और लगातार जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ पंचायत सहायक बहुत ही जागरूक होते जा रहे हैं, अपने अधिकारों के प्रति फाइट कर रहे हैं, अपनी बातों को अधिकारियों के पास रख रहे हैं, शासन स्तर तक अपनी बात पहुंचाने के लिए ट्विटर अभियान से लेके चिट्ठी लिखने तक का अभियान भी चला रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें होने वाली है और एक आगे चल के एक इसी जॉब में कहीं ना कहीं एक फ्यूचर भी दिखेगा आगे चल के। मैं इस बात का अनुमान लगा रहा हूं और आप लोग भी आगे चल के कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ों को देख पाएंगे। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जानकारी के साथ अगली वीडियो में। फिलहाल के लिए दोस्तों, जय हिंद।